नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में और आज हम बात करने जा रहे हैं शनिवार व्रत के बारे में। हम आपको बताएंगे कि शनिवार का व्रत कैसे करना है, इसके नियम क्या हैं, कितने व्रत आपको करने चाहिए और इसकी पूजा और उद्यापन विधि क्या है। सो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शनिवार का व्रत भगवान शनिदेव को खुश करने के लिए किया जाता है। सबसे पहले बात करते हैं कि शनिवार का व्रत करने से आपको क्या लाभ मिलते हैं। जो लोग शनिवार का व्रत करते हैं उनके पास धन दौलत की कोई कमी नहीं होती। साथ ही साथ शनिवार का व्रत करने से आपको शारीरिक कष्टों से मुक्ति मिलती है। शनिवार का व्रत ढैया और साठ सती को दूर करने के लिए भी किया जाता है। शनिवार का व्रत करने से भगवान शनिदेव बहुत प्रसन्न होते हैं और आपके सभी कार्य सिद्ध होते हैं। आप शनिवार का व्रत शुक्ल पक्ष के पहले शनिवार से शुरू कर सकते हैं। आप यह व्रत 19, 31 और 51 कर सकते हैं। जिस शनिवार आपने व्रत करना है उस दिन सच्चे मन से भगवान शनिदेव का ध्यान करते हुए जितने भी व्रत आपको करने हैं 19, 31 या 51, उनका संकल्प लें और भगवान शनिदेव की पूजा करें। इस दिन आप तेल का दीपक जलाएं। भगवान शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए shani chalisa का पाठ करें। इसके बाद उनकी आरती करें। इस दिन आप सरसों के तेल का दान करें, इससे आपको बहुत पुण्य मिलेगा। जो लोग शनिवार व्रत नहीं भी करते, अगर वह भी शनिवार के दिन सरसों के तेल का दान करते हैं तो उनके कई कष्ट दूर होते हैं और उन्हें मन इच्छित फल की प्राप्ति होती है। इसके अलावा आप काले तिल और उड़द की दाल का दान करें। सो दोस्तों, अब आती है खाने की बात। इस दिन आप फलों का सेवन कर सकते हैं और शाम के खाने में आप उड़द की दाल बनाकर उसका भोजन करें। इसके बाद जब आपके व्रत पूर्ण हो जाएं, जितने व्रतों का आपने संकल्प लिया था, तब आप उद्यापन करें। उद्यापन में आप सरसों के तेल, उड़द की दाल, काला कपड़ा, लोहे के बर्तन, काले तिल दान में दें। मंदिर में जाकर तेल का दीपक जलाएं और भगवान शनिदेव को सरसों का तेल, तिल और उड़द की दाल अर्पित करें। शनिदेव महाराज से सच्चे मन से प्रार्थना करें। शनिवार का व्रत करने से शनिदेव भगवान आपकी हर मनोकामना पूरी करते हैं और आपको आपका मन चाहा फल देते हैं। सो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।